Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths, जहां मैं अपलोड करता हूं BSc mathematics and physics से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे आपको BSc मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स का पूरा सिस्टमेटिक कोर्स यहाँ पे अवेलेबल करवाया जाता है। नोट्स के लिए आप हमारे वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं, सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, सारे प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहाँ जाके अपने अकॉर्डिंग अपने जो भी टॉपिक्स हैं उनको देख सकते हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं हम यहाँ पे Discrete Mathematics के टॉपिक के बारे में। Graph Theory जो है उससे रिलेटेड हमारा टॉपिक रनिंग में है एंड इसी के वीडियोस आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी वीडियो अटैच्ड है प्लेलिस्ट, और आई टैब पे क्लिक करके भी आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम यहाँ पे types of graphs and some important terminology और definitions related to graph theory, क्योंकि ये सारी टर्मिनोलॉजी हमें पता होनी चाहिए। इन टर्मिनोलॉजी के बेसिस पे हम डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्राफ्स के बारे में डिस्कस करते हैं एंड जो फर्दर इसके क्वेश्चंस होते हैं उनको हम यहाँ पे सॉल्व कर पाते हैं। तो बात करते हैं यहाँ पे, अ, टाइप्स ऑफ ग्राफ में, या कुछ पहले इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस देख लेते हैं, कुछ, अ, टर्मिनोलॉजी देख लेते हैं। ग्राफ जो होता है वो बेसिकली जी वी ई से डिनोट किया जाता है और इसमें वी जो होता है इसको अपन कहते हैं set of vertex and E जो होता है वो बेसिकली सेट ऑफ एज होता है। एज बेसिकली अगर मैं कहूँ तो ये ग्राफ ऐसा होता है, ये वर्टेक्सेस हो जाते हैं, कोई भी वर्टेक्स ले सकता है, इनको कनेक्ट करने वाला ये ऐसे कोई भी टाइप का ऐसा डिफरेंट आप ले सकते हैं। तो इनमें लाइन जो उनको कनेक्ट कर रही है वो एज हो जाएगा, जो पॉइंट्स हैं उनको नोड या वर्टेक्सेस कहा जाता है। नाउ बात करते हैं यहाँ पे एडजेसेंट वर्टेक्स की। What is the meaning of adjacent vertex? Basically, uh, two vertices U and V which are joined by an edge, एक एज से उनको कनेक्ट कर दिया जाए तो उसको हम, uh, एडजेसेंट वर्टेक्स कहते हैं। फॉर एग्जांपल ये यू है, ये वी है, हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस भी किया है। इसको हम एंड वर्टेक्स कहते हैं और ये जो होता है this is known as initial vertex. Starting यहाँ से हो रहा है, प्रारंभिक और, uh, आप कह सकते हैं अंतिम, ठीक है। अब इसको अगर मैं कनेक्ट कर देता हूं यहां से यहां तक, तो यहां से यहां तक अगर मैं इसको कनेक्ट कर देता हूं तो ये एक एज से कनेक्ट है, तो इसको अपन कहेंगे एडजेसेंट वर्टेक्स। तो यहाँ पे V जो सेट होगा उसके अंदर U and V दो आएंगे और E जो होगा उसके अंदर एक ही टाइप का एज आएगा, ठीक।
तो ये एडजेसेंट वर्टेक्स होता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे एडजेसेंट एज के बारे में। सो एडजेसेंट एज जो होता है उसका मीनिंग होता है कि basically if two distinct edges E one and E two incident from a common vertex, यानी कि एक पर्टिकुलरली कॉमन वर्टेक्स से दो uh, जो एजेस हैं वो अगर इंसिडेंट हो रही है तो हम उसको कहते हैं एडजेसेंट एजेस। और एक पर्टिकुलर कॉमन वी वर्टेक्स है, फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये एक आपके पास में यहाँ पे वर्टेक्स है, ओके, तो ये यहाँ पे एक कॉमन वर्टेक्स है एंड uh, इस वर्टेक्स से दो एजेस निकल रही है। तो बेसिकली एजेस जो होती है वो uh, दो पॉइंट्स को या फिर दो नोड्स को कनेक्ट करने वाली होती है। तो हम कह सकते हैं कि एक इस पर्टिकुलर एज से चलने वाली ये एक एज हो जाएगी, एक एक पर्टिकुलर वर्टेक्स से और एक ही हो जाएगी। तो बेसिकली यहाँ पे this is E one and this is E two, तो ये जो है इसको हम कह देंगे वी और ये हो जाएगा, देखो बेसिकली इसको वी वन कह देते हैं, ये वी टू और ये हो जाएगा वी थ्री। तो दो एज जो है वो ई वन और E two commonly V one से पास हो रही है, वी वन से इंसिडेंट हो रही है, तो हम उसको कहते हैं adjacent edge. So now come to the next and next will be the loop और सेल्फ लूप। अब देखो लूप या सेल्फ लूप का क्या मीनिंग होता है। जब हम बात करते हैं कि दो वर्टेक्स सेम हो जाए, फॉर एग्जांपल एक वर्टेक्स उसी से कनेक्टेड होता है, सेम एज उसी से कनेक्टेड है। फॉर एग्जांपल हम ऐसा कंसिडर कर लेते हैं कि ये आपके पास में एक ग्राफ है और ये इसके वर्टेक्सेस हो जाएंगे। तो मान लीजिए कि वर्टेक्सेस जो हैं वो यू वी या फिर ऐसा कह सकते हैं this is V one, V one, V two, vertex V one, V two, V three and V four. अगर यहाँ पे वी टू जो है वो वापस मैं कहता हूँ कि मान लो किसी यू के इक्वल है, यानी कि हम कह सकते हैं कि सेल्फ लूप है ना, सेल्फ लूप का मतलब लूप बन रहा है, उसी से कनेक्टेड है। तो अगर ये वापस इसी से कनेक्ट होता है इस टाइप से, तो हम इसको कहते हैं सेल्फ लूप। सेम उसी, उसी से कनेक्टेड है तो इसके ऊपर ऐसे डायरेक्शन लगा देंगे। ये ऐसे मान लो ये इससे कनेक्टेड है तो ये सेल्फ लूप हो जाएगा, ये सेल्फ लूप हो जाएगा। तो इस टाइप के जो लूप्स होते हैं इनको अपन कहते हैं सेल्फ लूप, उसी से वापस कनेक्ट होता है। तो इसकी जो एज होती है उसमें क्या होता है कि U and V is equals, it means a vertex V is joined with itself by an edge, एक एज से वो खुद से ही ज्वाइंड हो रहा है। तो इस टाइप की जो एज होती है उस एज को हम कहते हैं सेल्फ लूप या लूप कहते हैं। Now come to the parallel loop. अब आता है पैरेलल लूप क्या होता है। बेसिकली पैरेलल लूप का मतलब होता है कि if two or more edges of the graph G have same, like the graph G has some end vertex, यहाँ पे सेम एंड वर्टेक्स होगा, सॉरी ये सम एंड लिख दिया है ना।
सेम एंड वर्टेक्स। अगर मैं पैरेलल ग्राफ की बात करता हूँ तो देखो ये ऐसे होगा, सेम एंड वर्टेक्स, एक सेकंड, ये सेम लिखा। तो इसका सीधा सा मीनिंग ये होता है कि मान लीजिए कि ये एक वी वन हो जाएगा, ये वी टू हो जाएगा, ठीक है, ये वी वन, ये हो जाएगा वी टू. एक जो चल रहा है वो V one to V two चल रहा है, एक एज जो चल रहा है, मान लीजिए ई वन एज हो जाएगा, वी वन वी टू है ये। अब वापस वी टू को वी वन से कनेक्ट करना बेसिकली यह है, तो ये अनडायरेक्टेड ग्राफ, बट डायरेक्शन भी अगर लगा सकते हैं तो मान लीजिए इसकी ग्राफ डायरेक्शन ऐसी है और एक जो चल रहा है वापस वी टू वी वन से कनेक्ट है, इसका मतलब ये ऐसे, इसको अपन कहते हैं पैरेलल एज। एक वी वन को वी टू से कनेक्ट कर रहा है, एक वी टू को वी वन से कनेक्ट कर रहा है, तो this is known as parallel edge. एक एज ई वन हो जाएगा, ये एज ई टू हो जाएगा, ये इनके ऑर्डर्ड पेयर हो जाएंगे। नाउ अब बात करते हैं यहाँ पे मल्टीपल एज के बारे में। बेसिकली मल्टीपल एज का क्या मीनिंग होता है? मल्टीपल एज का मतलब होता है two or more edges join with same two vertexes. दो वर्टेक्स के साथ में जब एक से ज़्यादा एजेस जो होते हैं वो अगर कनेक्ट होते हैं एक एक वर्टेक्स से, मान लीजिए अगर मैं कह देता हूँ यहाँ पे अगर मल्टीपल एजेस के बारे में बात करना तो ये vertex V one V two मान लीजिए इस टाइप से आपके पास में है, तो अब हम इसको कनेक्ट कर देते हैं। मान लीजिए ये इससे कनेक्ट हो जाएगा, ये इससे कनेक्ट हो जाएगा और ये इससे और ये इससे। अब हम कह लेते हैं this is V one, V two, V three and V four. अब मान लो ये वापस इससे भी कनेक्टेड है ऐसे, ये ऐसे भी कनेक्टेड है इससे, तो ये मल्टीपल एज हो गया। ये ई वन हो जाएगा, ये ई टू हो जाएगा, this is E three, E four, E five and this is E six. अब देखो यहाँ पे इस वी वन की बात करता हूँ तो ये मल्टीपल एजेस से कनेक्ट है। वी वन से इंसिडेंट होने वाली ई सिक्स भी है, वी वन से इंसिडेंट होने वाली ई टू भी है, यहाँ से ई फाइव भी इंसिडेंट हो रही है और यहाँ से ई वन भी इंसिडेंट हो रही है। तो मल्टीपल नंबर ऑफ एजेस जो हैं वो इससे निकल रही है। तो यहाँ पे क्या है, two or more edge joined the same two vertexes are called multiple edges. दो या दो से ज्यादा एज जो होती है वो एक सेम या फिर दो सेम को यहाँ पे जो है वो कनेक्ट करते हैं तो वो मल्टीपल एजेस हो जाती है। अब आता है यहाँ पे degree of vertexes. Degree of vertexes का मतलब है the degree of vertex V of a graph G is the number of edge of G incident with V. V से इंसिडेंट होने वाली, this is edge not E, V से इंसिडेंट होने वाली, सॉरी यहाँ पे V end with V end, okay. तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि जितने ई से, इस वी से इंसिडेंट होने वाले, फॉर एग्जांपल इसी की बात कर लेते हैं, इसी ग्राफ पे, इसी डायग्राम से, बाय the figure.
इस फिगर में अगर मैं V1 की डिग्री की बात करता हूँ तो इसको डी ई जी लिखते हैं, डिग्री ऑफ V1। तो डिग्री ऑफ V1 की बात करते हैं तो यहाँ से एक, दो, तीन, चार, फोर एजेस जो है वो इससे इंसिडेंट हो रही है, तो इसकी डिग्री कितनी हो जाएगी, फोर हो जाएगी। तो इस टाइप से हम कह सकते हैं व्हाट इज द डिग्री, एक एक वर्टेक्स से निकलने वाले जितने नंबर ऑफ एजेस जो होते हैं वो उसकी डिग्री हो जाती है। नाउ अब बात करते हैं कि एक होता है out degree, it is denoted by degree of positive V, इसको D G, D E G positive V से डिनोट करते हैं और इसको डिग्री नेगेटिव वी से डिनोट करते हैं। इसका मतलब होता है अगर ये डायरेक्टेड ग्राफ होता तो मान लीजिए ऐसा आपके पास में ये एक वर्टेक्स है, इस वर्टेक्स में इस टाइप से मान लो ये आ रही है और ये इस टाइप से ऐसे ऐसे ऐसे, तो ये मान लो आ रही है कुछ इस टाइप से आ रही है और कुछ जा रही है, तो ये ई वन हो जाएगा, ये ई टू हो जाएगा, E three, E four, E five and E six. अब मान लीजिए इस वी से निकलने वाली डिग्री की बात करता हूं तो मैं आउट डिग्री की बात करता हूं जिसको हम प्लस से डिनोट करेंगे। तो आउट डिग्री कौन सी हो जाएगी इसके अंदर, देखो एक, एक ही इसमें आउट डिग्री है, आउट डिग्री तो हो जाएगी वन और वो हो जाएगा ई थ्री, एज जो है वो निकल रही है। और इन डिग्री की मैं बात करता हूँ यहाँ से तो फाइव जो है वो इसके अंदर इन डिग्री हो जाएगी। तो ऐसे इसका मतलब होता है आउट डिग्री और इन डिग्री, और आउट डिग्री और इन डिग्री का टोटल जो सम होता है उसकी टोटल डिग्री के इक्वल होता है। मैं अगर इनके टोटल की बात करता हूँ तो टोटल जो होता है वो इनके टोटल नंबर ऑफ डिग्री के इक्वल होता है। ठीक है, समीशन जो होता है डिग्री का बेसिकली। तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो इन दोनों का जो सम होता है, यानी कि अगर मैं बात इनके जितने भी है ना उन सबका सम, यानी कि summation of out degree of V that is equals to summation of in degree, यानी कि अगर मैं बात करूँ आउट डिग्री और इन डिग्री जो होता है, अगर ये दोनों इक्वल हो जाते हैं फॉर किसी V, summation of in degree V minus V, ये उसके डिग्री को डिनोट करता है। ठीक है, ये नंबर ऑफ बेसिकली जो टोटल नंबर ऑफ इन दोनों को अगर हम ऐड कर देते हैं, अगर ये इक्वल हो जाता है, अगर हम इनको ऐड करते हैं, सॉरी ये इक्वल भी नहीं कह सकते, इनको ऐड करेंगे यहाँ, इनको ऐड करने पे ये टोटल नंबर ऑफ ई, यानी कि basically this is the number of edge, ये नंबर ऑफ एज को इसके अंदर बताता है। अगर मैं इन दोनों को ऐड कर दूंगा तो total number of six edges जो हैं वो इसमें से पास होंगी। ये इसका फार्मूला होता है। ऐसा आप पता कर सकते हैं कितने उसके अंदर इन डिग्री और आउट डिग्री की हेल्प से आप पता कर सकते हैं कितने उसके अंदर एजेस प्रेजेंट है। नाउ बात करते हैं यहाँ पे आइसोलेटेड वर्टेक्स के बारे में। आइसोलेटेड वर्टेक्स का मतलब क्या होता है, जिसका डिग्री क्या होता है, जीरो होता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए इस टाइप से हमने एक डायरेक्टेड ग्राफ बनाया है और ये ऐसे हमने इसको कनेक्ट कर दिया, इससे ये इससे कनेक्ट है। ठीक है, यहाँ पर हम कह देंगे कि ये वी ई वन हो जाएगा, V one, V two, V three, V four, V five, V six हो जाएगा। ये E one, E two, E three, E four, five and E six कह देंगे इसको। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि जब हम बात कर रहे हैं इस वर्टेक्स के बारे में, मान लो ये वी सेवन है, ये वी सेवन इससे कनेक्टेड नहीं है, वर्टेक्स ऑफ डिग्री ज़ीरो, उससे ना तो कोई इन हो रहा है ना आउट हो रहा है, तो बेसिकली उसकी डिग्री ज़ीरो है, कोई कनेक्ट ही नहीं है उससे, तो अपन उसको कहेंगे ये आइसोलेट वर्टेक्स हो जाएगा। This is isolated vertex. तो आइसोलेटेड वर्टेक्स का ये मीनिंग होता है। फिर आता है यहाँ पे पेंडेंट वर्टेक्स। पेंडेंट वर्टेक्स का मतलब होता है जिसकी डिग्री वन होती है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं, इसका भी अगर मैं डायग्राम बनाऊं यहाँ पे, तो we can also draw the diagram, wait. तो यहाँ पे मान लो इस टाइप से ये है, इसको हम कंसिडर कर लेते हैं ये ऐसे, ये क्या हो जाएगा यहाँ पे V one, V two, V three, V four, E one, E two, E three, E four हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर मैं कहता हूँ कि एक मैं वर्टेक्स यहाँ बना लेता हूँ और ये we to जो है वो वी फाइव से कनेक्टेड है और ये ई फाइव हो जाएगा, तो एक से ही ये कनेक्टेड है, इसकी डिग्री कितनी है वन, इसकी जो डिग्री ऑफ वी फाइव है वो वन हो जाएगा, इसको अपन कहेंगे पेंडेंट वर्टेक्स। नाउ बात करता हूँ टाइप्स ऑफ ग्राफ्स के बारे में। ये तो हो गया कुछ टर्मिनोलॉजी जिसमें हम कुछ टर्म्स के बारे में डिस्कस करते हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे टाइप्स ऑफ ग्राफ के बारे में। तो ग्राफ है, कुछ टाइप्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ग्राफ है। फर्स्ट आता है सिंपल ग्राफ। सिंपल ग्राफ का मतलब होता है a finite graph without loop. Finite है, इसमें कुछ पर्टिकुलर पॉइंट्स हैं, फाइनाइट ग्राफ मान लो सिंपल सा अगर मैं बना दूं, मान लो ये ले लो, चलो इसमें क्या हो रहा है, फाइनाइट नंबर ऑफ वर्टेक्सेस हैं, फाइनाइट नंबर ऑफ इसके अंदर एजेस हैं ना, वी वन हो जाएगा, ये वी टू हो जाएगा, वी थ्री, वी फोर, ये हो जाएगा E one, E two, E three and E four. कोई लूप नहीं है इसके अंदर और ना कोई मल्टीपल एज है, तो हम कहेंगे इसको यहाँ पे सिंपल ग्राफ। फिर आता है मल्टीपल ग्राफ। मल्टीपल ग्राफ में क्या होता है, ग्राफ विथ मल्टीपल एज और नो लूप। लूप नहीं होना चाहिए लेकिन मल्टीपल एजेस हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल हम इसी को ले लेते हैं, यहाँ पे मल्टीपल एज हो सकता है, यानी कि मल्टीपल एज का भी हमने बात किया था ऊपर। मल्टीपल एज का मतलब है मान लो ये V one, V two, V three and V four हो जाए और वी टू वापस इससे कनेक्ट हो जाए और ये इससे कनेक्ट हो जाए, तो इसको हम कह देंगे E one, E two, E three, E four, E five and E six. तो ई वन, ई टू जो है वो क्या हो जाएंगे, मल्टीपल एजेस हो जाएंगे उसके, तो मल्टीपल एज जो है वो उसमें हो सकता है, लेकिन लूप यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है। फिर आता है स्यूडोग्राफ। स्यूडोग्राफ में सब कुछ हो सकता है, स्यूडोग्राफ में यहाँ पे सब कुछ हो सकता है, मल्टीपल एजेस हो सकते हैं, लूप हो सकता है, हर चीज़ हो सकती है उसमें। तो हम उसका भी एक एग्जाम्पल देख सकते हैं। मान लीजिए हम उसका एग्जाम्पल ये ले, ले, ले सकते हैं कि आ, इसमें तीन वर्टेक्स हो जाएंगे, तो इसको सबसे पहले तो हम सिंपल बना देंगे वन टू थ्री, और इसके अंदर ये ई वन हो जाएगा, ई टू हो जाएगा और ई थ्री हो जाएगा। एंड then यहाँ पे अगर मैं मल्टीपल की बात करता हूँ तो ये लो, ये मल्टीपल हो गया इसका। एज की बात करता, फिर यहाँ पे लूप की बात करता है तो ये यहाँ पे लूप हो जाएगा, फिर ये लूप हो गया। तो ये जो ग्राफ बन रहा है दिस इज स्यूडोग्राफ, इसको हम स्यूडोग्राफ कहते हैं।
फिर आता है आपके पास में यहाँ पे finite and infinite graph. Finite graph का मतलब होता है मल्टी ग्राफ, मल्टी ग्राफ कह दो, मल्टीपल ग्राफ कह दो, with finite number of vertexes. ये एक फाइनाइट है, फाइनाइट नंबर ऑफ वर्टेक्सेस इसके अंदर प्रेजेंट है, तो this is known as finite number of edges भी उसके अंदर है, तो उसको अपन कहते हैं फाइनाइट ग्राफ, अदरवाइज वो इनफाइनाइट ग्राफ हो जाता है। इनफाइनाइट ग्राफ जैसे बनाना पॉसिबल नहीं है, पर इन जनरल हम सारे जो ग्राफ बनाते हैं वो सारे फाइनाइट होते हैं। Now come to the some special type of simple graph. अब सिंपल ग्राफ मतलब जिसमें लूप नहीं होगा, कोई पैरेलल एज नहीं होगा, ठीक है। तो हम सिंपल ग्राफ के टाइप्स की बात कर रहे हैं। तो सिंपल ग्राफ के टाइप्स में आ जाता है सबसे पहले यहाँ पे नल ग्राफ। नल ग्राफ का मतलब क्या हो जाएगा, अगर मैं नल ग्राफ की बात करता हूँ तो basically E is equals to F in a graph. मान लीजिए आपके पास में इस टाइप से है, नल ग्राफ के हम डेफिनेशन की बात कर रहे हैं, तो नल ग्राफ में कोई भी एज का सेट नहीं होगा। यहाँ पे जो है वो बेसिकली एज इसके अंदर प्रेजेंट नहीं होगा, तो उसको अपन नल ग्राफ कह देंगे। uh, यहाँ पे एफ नहीं है, बेसिकली ये ई फाइव हो जाएगा। फाइव का मतलब है यहाँ पे कोई भी एज का सेट प्रेजेंट नहीं है। तो फॉर एग्जांपल ये ऐसे वर्टेक्सेस ले लिया हमने, तो ये वर्टेक्स लिया तो ये we one vertex हो गया, this is V two, V three, V four, V five, V six. तो ये क्या हो जाएगा, नल ग्राफ हो जाएगा। देयर इज ओनली वी, जिसके अंदर V one, V two, V three, V four and V five vertices है, बट ई का कोई सेट है ही नहीं यहाँ पे, फाइव है, नल सेट है, ये नल ग्राफ हो जाएगा। फिर कंप्लीट ग्राफ की बात करते हैं। कंप्लीट ग्राफ का क्या मीनिंग होता है? कंप्लीट ग्राफ का मीनिंग सिंपल सा आएगा, simple connected graph is said to be complete graph if each vertex is connected to other vertex. एक वर्टेक्स जो है, जितने भी वर्टेक्स उसके अंदर प्रेजेंट है वो दूसरे से कनेक्ट है, उसको अपन कहते हैं कंप्लीट ग्राफ। वी वन है ये, ये वी टू हो जाएगा, दो ही इसके अंदर है और वो दोनों इससे कनेक्ट है। फिर अगर आप बात कर लेंगे यहाँ पे, मान लीजिए जैसे आ, मैं कह देता हूँ कि सारे जितने भी है ना वो कनेक्टेड होने चाहिए। तो फॉर एग्जांपल ये आपके पास में एक ग्राफ ले लेते हैं, इसके जितने भी वर्टेक्स है वो एक दूसरे से कनेक्ट होने चाहिए। तो ये we one vertex है, ये we to हो जाएगा, this is V three, V four, सारे कनेक्ट होने चाहिए। तो इसको इससे कनेक्ट कर लो, इसको इससे कनेक्ट कर लो, तो ये E one, E two, E three, E four, E five and E six हो जाएगा। तो ये सारे जो है ना वो एक दूसरे, वन जो है वो देखो फाइव से कनेक्टेड है, ये टू से, we three से कनेक्टेड है, we four से कनेक्टेड है, तो सारे एक दूसरे से कनेक्टेड है। जितने भी ईच एंड एवरी जितने भी उसके अंदर प्रेजेंट है वो सारे कनेक्ट होने चाहिए, तो उसको अपन कंप्लीट ग्राफ कहते हैं। अब कंप्लीट ग्राफ में अगर हम बात करें एन वर्टेक्सेस होती है तो नंबर ऑफ एजेस जो फाइंड करने का फार्मूला होता है वो ये होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहता हूँ इसके अंदर वर्टेक्स कितने हैं, one two three four vertex है। तो अगर मैं इसके लिए फाइंड करना चाहता हूँ तो four, four minus one upon two हो जाएगा, तो ये हो जाएगा फोर इंटू थ्री टू, और ये इससे कैंसिल हो जाएगा तो टू इंटू थ्री यहाँ पे सिक्स एजेस आपको मिलेंगे और ई सिक्स आप देख सकते हैं यहाँ पे टोटल सिक्स एजेस प्रेजेंट है इसके। ये देखो अगर ये टू है तो इसके लिए फाइंड करना चाहते हो तो two, two minus one upon two, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा one into one upon One into two into one upon two हो जाएगा। तो two into one upon two और यहाँ पे आपको एक एज जो है ये देखने को मिलेगा। एन नंबर ऑफ़ वर्टेक्स होते हैं एन एन माइनस वन उसमें नंबर ऑफ़ एजेस होते हैं। नाउ अब बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट आता है हमारे पास में रेगुलर ग्राफ रेगुलर ग्राफ का क्या मीनिंग होता है? रेगुलर ग्राफ का मीनिंग है कि a graph G is said to be regular graph if every vertex has the same degree सारे वर्टेक्स जितने डिग्री यानी कि उसमें से निकलने वाले इन और आउट जो है वो इक्वल सारे सेम हो। And if the degree of each vertex is k then k is a positive integer और वो जो ग्राफ होगा उसको अपन कहेंगे रेगुलर ग्राफ फॉर एग्ज़ाम्पल हम सिंपल सा कोई भी ले सकते हैं, आप एक ये ले लो। इसका डिग्री की बात करते हैं यहाँ पे तो ये जो है we one vertex है। We one की डिग्री दो हो जाएगी, ये इससे कनेक्टेड है। We to की डिग्री की बात करेंगे, ये टू हो जाएगी वी थ्री वी फोर तो अगर मैं सबकी डिग्री की बात करता हूँ degree of V one is equals to degree of V two is equals to degree of V three and that is equals to degree of V four जो होते हैं, ये सारे टू हो जाएँगे। क्योंकि हर एक के लिए दो दो यहाँ पे एज के सेट ये ई वन से कनेक्टेड है ई टू से कनेक्टेड हो जाएगा, ये ई टू ई थ्री से हो जाएगा, ये ई थ्री ई फोर से हो जाएगा तो ऐसे ऐसे सबकी डिग्री सेम हो रही है, उसको हम रेगुलर ग्राफ कहते हैं। फिर आता है यहाँ पे बाईपेरेटेड ग्राफ बाईपेरेटेड जो बाईपेरेटेड ग्राफ होता है, इसका क्या मीनिंग होता है? तो उसके बारे में देख लेते हैं। तो बाईपेरेटेड का मतलब है कि इफ़ बाईपेरेटेड की बात करते हैं तो if the vertex of V what the if the vertex at V of a graph G can be यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे partitioned can be like the the partitioned into non empty disjoint subset तो वी जो हमने एक सेट लिया है, जिसमें हमारे पास में V one V two V three different types के हमारे पास में वर्टेक्सेस होते हैं नोड्स होते हैं पॉइंट्स होते हैं, इनको हमने डिसजॉइंट सबसेट्स में हमने इसको ब्रेक कर दिया। डिसजॉइंट का मतलब होता है जिनमें कोई कॉमन नहीं होता। मान लो एक सेट मैंने ये बना लिया, फिर आ जाएगा V four V five disjoint में कोई कॉमन नहीं आएगा। तो डिसजॉइंट हम सबसेट्स बना लेंगे। In such a way that each edge of G जो एज होगा वो जितने भी एज होंगे ना, इन सबको वर्टेक्स को कनेक्ट करने वाले। एंड हम बात कर रहे हैं यहाँ पे each edge of G has one end in X and one end in Y यानी कि इनके जो एज होंगे वो एक एंड जो है वो इस वाले सबसेट के अंदर, मान लो ये वी है, ये एक्स हो जाएगा और ये वाई हो जाएगा, दो सबसेट्स में हमने उनको डिवाइड किया। तो मान लो ये वी फाइव तक है, अगर हम इसको वी फाइव तक एक फाइनाइट ले लेते, चलो वी फोर वी फाइव हमने फाइनाइट लिया, तो उसके एज का एक एंड इसके अंदर होना चाहिए और एक एंड इसके अंदर होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए ऐसा हम कंसिडर कर लेते हैं कि ये we one हो जाएगा, we to and ये हो जाएगा वी थ्री एंड ये हो जाएगा वी फोर वी फाइव। मान लो ये हो जाएगा V one V two V three V four V five. अब ये इनसे कनेक्टेड है, ये यहाँ से कनेक्टेड है, ये वी फोर वी फाइव से कनेक्टेड है। ये कह रहा है कि एक एज जो है वो क्या होना चाहिए, इसमें एक तो डिसजॉइंट है, कोई भी नहीं आ रहा है इसके अंदर, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, वन ऑफ द एंड जो है, एक एंड उसका इसके अंदर होना चाहिए ग्राफ का, एक एंड इसका इसके अंदर होना चाहिए। तो आप इसमें से किसी एक को यहाँ से कनेक्ट कर दो, तो ये जो ग्राफ है वो बाइपेरेटेड ग्राफ हो जाएगा। यानी कि इसमें से अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे इस particular E one, E two, E three and E four, तो ई थ्री जो एज है वो इन दोनों को कनेक्ट करने का काम कर रही है। इसका एक एंड जो है वो पर्टिकुलरली इसके अंदर है और एक एंड जो है वो पर्टिकुलरली इसके अंदर है। तो ये इसका मीनिंग होता है। So this is all about the bipartite graph. अब आता है complete bipartite graph. Complete bipartite graph का क्या मतलब होता है? इन, इन लाइक एवरी, ठीक है, यहाँ पर हम बात करें कंप्लीट बाइपेरेटेड ग्राफ का मतलब होता है in every vertex in X, जो हमने एक्स उसका सबसेट लिया है, is joined to every vertex of Y. यहाँ पे तुमने क्या किया, एक को एक के साथ में कनेक्ट किया। ये कहता नहीं, हर एक को हर एक के साथ में, ये वापस इससे भी कनेक्ट कर दो, इसको इससे भी कनेक्ट कर दो, इसको इससे भी कनेक्ट कर दो, इसको इससे भी कर दो, इसको इससे भी कर दो। This is complete bipartite graph. For example हम इसी को कंसिडर कर लेते हैं, इसी के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसी के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे तो बेसिकली ये एक सेकंड, ये एवरी लिखा है, इसी के बारे में बात करेंगे तो मान लो ये इस टाइप से है और ये ऐसे हो जाएगा, ये we one हो जाएगा, ये V two, V three, V four, V five, इस ये इससे कनेक्ट हो गया, ये इससे कनेक्ट हो गया। इसकी बात करते हैं तो we four इससे कनेक्ट है। एवरी जो पॉइंट है, एवरी नोड जो है वो हर एक के साथ में कनेक्ट होना चाहिए दूसरे वाले के। ये इससे कनेक्ट हो गया, ये वाला इससे कनेक्ट हो गया, ये इससे कनेक्ट हो गया, ये वापस इससे कनेक्ट हो गया, ये इससे कनेक्ट हो गया। तो ऐसे करके हम क्या कर सकते हैं, एवरी सारे जितने भी पॉइंट्स हैं उन सबको दूसरे वाले सेट के साथ में ले लेंगे। तो यहाँ पे एक्स जो है उसके अंदर V one, V two, V three हो रहा है और वाई जो सब सेट बन रहा है इस वाले वी का वो basically V four and V five, दोनों डिसजॉइंट है, यानी कि X one intersection Y is five, these are disjoint set. इसको हम डिसजॉइंट कहते हैं, इसका मतलब इनके अंदर कोई भी कॉमन नहीं आ रहा है और यहाँ पे सारे जो है वो इससे कनेक्टेड है। So this is known as basically complete bipartite. अब कंप्लीट बाइपेरेटेड के अंदर m मान लो x जो है वो m number of vertex contain करता है, y जो है वो n number of vertex contain करता है। तो जो टोटल ग्राफ जो होगा ना, उस ग्राफ को लिखने का तरीका होता है के एम एन। मान लो यहाँ पे जो टोटल लिखने का तरीका जो होता है वो के एम एन होता है, और यहाँ पे x के अंदर मान लो यहाँ पे अगर मैं कार्डिनलिटी ऑफ x की बात करता हूँ तो वो थ्री है और कार्डिनलिटी ऑफ y की बात करता हूँ तो वो टू है। तो जब इसको लिखेंगे ना तो हम यहाँ पे इसको थ्री टू लिखेंगे। So this is known as three K three two graph, K thirty two या K three two complete bipartite graph. ये इसका रिप्रेजेंटेशन का तरीका होता है। So this is all about the types of graph and some important terminology of the, uh, graph. So graph theory के लिए ये, ये जो वीडियो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि अगर आप इस टर्मिनोलॉजी को भी अच्छे से नहीं समझ पाओगे तो आप आगे के क्वेश्चंस को अच्छे से नहीं कर पाओगे। तो इनसे सारे रिलेटेड जितने भी वीडियोस हैं और वो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। I hope आपको पूरा टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। So thanks for watching my video, keep watching MS Maths and इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.